हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम Trading Psychology आज सीखने वाले हैं। बहुत सिंपल सिंपल टिप्स और कंसेप्ट बताऊंगा जिसमें कि आपको ट्रेडिंग करते वक्त जो एक माइंडसेट बनेगा कि जो विनिंग ट्रेडर या प्रॉफिटेबल ट्रेडर का माइंडसेट हो। तो यहाँ से झट से मैं क्या करता हूँ कि अलग-अलग आपको इमोशंस पहले बताता हूँ कि जब हम ट्रेड लेते हैं तो क्या इमोशन होता है। सबसे पहले हमारा एक ही कंसेप्ट रहता है कि जो ट्रेड मैं लूँगा वही सक्सेसफुल होगा, उसमें पैसा बनेगा ही बनेगा, तो ऑप्टिमिज्म रहता है। ट्रेड लेते वक्त थ्रिल भी रहता है, मज़ा भी आता है, ये स्टार्ट स्टार्ट में बहुत अच्छा लगता है जब भी हम ट्रेड में एंट्री करते हैं। जैसे ही स्टॉक नीचे आ जाता है घबराहट चालू होने लगती है, that is anxiety. और एक जैसे ही और नीचे गया और नीचे गया, डर लगना चालू हो जाता है, तो ये हो गया फियर। उसके बाद में समझो आपने stop loss नहीं लगाया, आपको कुछ भी ट्रेडिंग का मालूम नहीं है, तो आप देखोगे डेस्परेशन, फ्रस्ट्रेशन और पैनिक चालू होता है कि मेरा पचास हज़ार का लॉस हुआ, मेरा एक लाख का लॉस हुआ, और हम ढूंढना चालू करते हैं कि ब्लेम किसको करें, आपने सही नहीं किया, मार्केट सही नहीं था, ये टिप्स इसने सही नहीं दिया। ओके, ये साइकिल चलती रहती है। फिर कुछ दिनों के बाद लगता है चलो यार ठीक है, वो ट्रेड चला गया, अब वापस stock market तो ऐसे ही है, अब मैं थोड़ा सा नया टिप लूंगा या कुछ नए लोगों से मिलके मैं देखूंगा कैसे ट्रेड करते हैं, वापस होप। और उसके बाद में क्या होता है, फिर ये साइकिल चलती रहती है। आप देखोगे चलो लॉस हुआ हुआ, अब हम मैं नए आदमी के साथ टिप्स लूंगा और वापस ऑप्टिमिज्म की ये आदमी अब मुझे कुछ ऐसे सीक्रेट्स बताएगा जिसके कारण मैं stock market में पैसा कमाऊंगा। बट सेम साइकिल आप देखोगे रिपीट होगी, जब भी ट्रेड लोगे मज़ा आएगा, थ्रिल आएगा, थोड़ा सा स्टॉक नीचे गया तो वापस फ्रस्ट्रेशन और डेस्परेशन आएगा एंड वापस सेम सिचुएशन, जब बड़ा लॉस तो पैनिक। ये साइकिल हर एक आदमी को stock market में फेस करनी पड़ती है। इसका प्रॉब्लम और सॉल्यूशन ये दोनों ही चीज मैं आगे जाके आपको एक्सप्लेन करूंगा। अब होता क्या है कि सिचुएशन ये है कि स्टॉक ऊपर जा रहा है और आपने समझो यहाँ कहाँ तो भी एंट्री ले ली, ओके। अब इसमें ये भी एक प्रॉब्लम है कि जैसे ही स्टॉक नीचे आता है हमें डर लगना चालू हो जाता है and at the same time जैसे ही स्टॉक ऊपर चला जाता है तो हमें लालच चालू हो जाती है और खरीदते हैं और खरीदते हैं। ये दोनों ही चीज़ गलत है और Trading Psychology में किधर भी हमें फियर भी नहीं रहना चाहिए, हमें लालच भी नहीं रहना चाहिए, क्योंकि हमें हमारा माइंडसेट इस तरीके से ट्रेन करना है कि ये दोनों चीज़ आनी ही नहीं चाहिए। ये कैसे करते हैं मैं आगे जाके बताऊंगा।
अब नेक्स्ट चीज़ क्या है, बहुत कॉमन प्रॉब्लम एक है कि अगर आपने पैसा दिया है तो आपने पिक्चर कोई भी देखा, पैसा वसूल करके ही मैं जाऊंगा, भले पिक्चर अच्छा है घटिया है, बट क्योंकि मैं तीन घंटा एसी के साथ पॉपकॉर्न खा के ही जाऊंगा। तो ये हमारा नॉर्मल माइंडसेट रहता है, हमें जो भी हम पैसा लगाते हैं उसका पूरा का पूरा हम वसूल करके ही जाएंगे। बट आप देखोगे ट्रेडिंग में कभी-कभी ऐसे नहीं होता है। आपने कोई शेयर में इन्वेस्ट किया या ट्रेड किया और कभी-कभी स्टॉक नीचे चला जाता है for X Y Z reason, आपका एनालिसिस गलत हो या मार्केट आपका साथ नहीं दिया, what ever it is, तो उस समय हम मार्केट से झगड़ा करना बंद करना चाहिए और एक सेट लिमिट पे, यानी कि अगर पचास रुपए के नीचे मेरा स्टॉक गया तो मैं एग्जिट हो जाऊंगा, या ये टेक्निकल लेवल के नीचे मेरा स्टॉक चला गया तो एग्जिट हो जाऊंगा। मैं झगड़ा नहीं करते बैठूंगा कि ठीक है अब मैं और डबल पैसा डालूंगा, मैं ट्रिपल पैसा डालूंगा और रिकवर करने देखूंगा, ये बिल्कुल भी मत करना। आप क्या करोगे, आप अपने सेटअप पे ज़्यादा ध्यान दोगे कि आपकी एंट्री जो रहेगी वो कौन से इंडिकेटर्स या कौन से कैंडलस्टिक पैटर्न या कौन से कंडीशन पे बेस्ड है, बस उसको फॉलो करना है। अगर stop loss हिट हुआ तो डबल पैसा डाल के वापस रिकवर करने को मत देखना। आपका जो ट्रेडिंग सेटअप है उसमें नेक्स्ट एंट्री कब मिलती है उसका इंतजार करना। अब और क्या है यहाँ पे Common Mistakes While Trading. सबसे बुरी बात है न्यूज़ बेस्ड बाइंग या सेलिंग। टेक्निकल चार्ट्स आप फॉलो ही नहीं करते हो, रिलायंस की न्यूज़ आ गई डीमर्जर होने वाला है, या फिर अदानी पोर्ट्स इसको खरीदने वाला है, या इसके साथ इसका मर्जर होने वाला है, इसको कुछ ऑर्डर मिल गई, बस यही बेसिस पे अगर आप बाइंग और सेलिंग करोगे तो डेफिनेटली ये ज़्यादा दिन नहीं चलने वाला है। तो बिल्कुल न्यूज़ बेस्ड बाइंग या सेलिंग नहीं करना है। हाँ, या न्यूज़ बेस्ड अगर आपने पहले ही टेक्निकल चार्ट्स देख के एंट्री ले ली है और कोई न्यूज़ के कारण वो बहुत ऊपर चला गया और आपको समझ में आ रहा है कि इसके ऊपर और नहीं जाने वाला है टेक्निकल चार्ट्स देख के, तो वहाँ पे आप बेच सकते हो, बट कभी भी न्यूज़ बेस्ड बाइंग मत करना। सेलिंग एक बार कर सकते हो, कुछ इशू नहीं है, स्टॉक ऊपर चला गया, बहुत प्रॉफिट हो गया, कर सकते हो, बट बाइंग कभी भी न्यूज़ बेस्ड नहीं होना चाहिए। कांस्टेंट एवरेजिंग भी नहीं करना है। ये ग्रीड का एक एग्जाम्पल है, क्योंकि होता क्या है कि जैसे जैसे हम एवरेज करते हैं हमारा stop loss भी हमें ऊपर के तरफ डालना पड़ता है, या अगर वो पूरा एवरेजिंग नीचे आ गया तो एक अच्छा खासा प्रॉफिट वाला पोजीशन लॉस में चला जाता है। तो averaging, pyramiding as a beginner, और मैं तो कहूँगा एडवांस लेवल पे भी छोड़ दो। आप जो भी है आपके मनी मैनेजमेंट पे ध्यान दो। एक बार अगर आपने एंट्री लिया, आपके दिमाग में फिक्स हो गया कि अगर stop loss हिट हो गया तो मेरे दो हज़ार रुपये ही जाएंगे, मेरे तीन हज़ार रुपये ही जाएंगे। अननेसेसरीली एवरेजिंग एवरेजिंग करके वो stop loss को चालीस या पचास हज़ार मत करना। तो एवरेजिंग से दूर रहना, बहुत सिस्टमेटिकली एवरेज करना पड़ता है जो मेजॉरिटी लोगों को पता ही नहीं है। और ये एवरेजिंग ही कारण है कि आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेड को लॉस में चेंज करते हो। तो फॉरगेट एवरेजिंग। मैं कहूँगा अगर स्टॉक ऊपर बढ़ रहा है तो 50% प्रॉफिट बुक कर लेना और बाकी का ही आप कंटिन्यू रहना, बट एवरेजिंग मत करना। इससे प्रॉब्लम सबसे क्या होता है, आपको पोजीशन साइजिंग, यानी कि अगर stop loss हिट हुआ तो 3000 का ही लॉस, ये करने को जमता ही नहीं है। Okay, so this is avoid averaging. Stop loss हमेशा लगा के चलो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने stop loss नहीं लगाया तो आप मनी मैनेजमेंट कर ही नहीं पाओगे। मनी मैनेजमेंट कर ही नहीं पाओगे तो फ्रस्ट्रेशन आएगा, क्योंकि पाँच हज़ार का लॉस कब जाके पचास हज़ार हो गया आपको समझेगा ही नहीं। तो without stop loss actually there can't be any successful trading, believe me और not. Trading का टारगेट या प्रॉफिट से कुछ भी लेना देना नहीं है। ट्रेडिंग का डायरेक्ट रिलेशन stop loss के साथ है, क्योंकि आपको यहाँ पे आपके हर एक जो लॉस है वो कंट्रोल करने हैं और प्रॉफिट को सिंपली बढ़ाते रहना है। आगे देखते हैं, कुछ ये चीज़ है जो हमेशा हमें फ्रस्ट्रेट करती है Trading Psychology में। The moment I buy a stock it goes down, इसका मार्केट से कोई लेना देना नहीं है, आपका सेटअप में प्रॉब्लम है, आपने सेटअप नहीं सही सिलेक्ट किया है, इसके लिए गड़बड़ होता है। ये कौन हेल्प करेगा आपको? मैकडी हेल्प करेगा, आपको ट्रेंड लाइन हेल्प्स करेगी, आपको कैंडल स्टिक के रिवर्सल पैटर्न्स हेल्प करेंगे जानने के लिए कि आपका सेटअप सही है कि नहीं है। Profit seems less and loss seems big. आप एक, अ, अ, जो रेंज रहता है, ओके, आप बीच में ही ट्रेड कर रहे हो, तो इसके कारण ये प्रॉब्लम बहुत से बार होता है कि profit seems less and loss seems big और आप stop loss नहीं लगा रहे हो। तो यहाँ पे भी कुछ भी Trading Psychology का प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पे आपके ट्रेडिंग सेटअप का प्रॉब्लम है। The stock I hold never gets goes up, again यहाँ पे सेटअप का प्रॉब्लम है, कुछ भी Trading Psychology इसमें नहीं है। न्यूज़ बेस्ड रिएक्शन तो आपको करना ही नहीं है, आप सेलिंग कर सकते हो। When the market goes down all funds are invested. Mostly अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो मैं तो कहूँगा एक का ही साथ मत इन्वेस्ट करना, uh, थोड़ा थोड़ा करके सिप करना। और uh, अगर आप ट्रेडर हो तो ये डेफिनेटली इसका कुछ भी लॉजिक नहीं है, क्योंकि ट्रेडर्स को तो चाहिए कि मार्केट नीचे जाए, कार क्योंकि आपको भी मालूम है डाउन ट्रेंड में पैसा बहुत अच्छा बनता है। रिपीटेशन ऑफ मिस्टेक्स, इसका मतलब यही है अगर बार-बार आपका रिजल्ट वही निकल रहा है तो आपके सेटअप में गड़बड़ है या आपकी आदतों में गड़बड़ है, आपको आदतें सुधारनी पड़ेगी और जैसे ही आदत सुधारोगे आपके Trading Psychology भी ये होगी। और सबसे सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आपका एंट्री के लिए कुछ लॉजिक रीज़न होना चाहिए, आपके stop loss के लिए कुछ टेक्निकल रीज़न होना चाहिए और आप कब तक उसको होल्ड करोगे। अगर आपको चार्ट्स पे देख के नहीं समझ में आ रहा है तो बेसिकली आप गैम्बलिंग कर रहे हो, आप ट्रेडिंग बिल्कुल नहीं कर रहे हो। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे साइकोलॉजी उनको ही लगती है जिनको पता नहीं रहता है कि वो स्टॉक मार्केट में क्या कर रहे हैं। अगर आपका ट्रेडिंग सेटअप सही रहेगा और आपका मनी मैनेजमेंट और stop loss हमेशा लगा रहेगा तो आपको trading psychology पे कम और आपके सेटअप पे ज़्यादा ध्यान देना है और पूरा पूरा मैकेनिकल रहना है, यानी कि ना ही खुशी ना ही गम, कुछ नहीं। ये जस्ट एक कसीनो की तरह है, मैं बार बार इसको खेलते जाऊंगा। जब मेरा stop loss हिट होगा मेरे पचास रुपये जाएंगे और जब मेरा टारगेट अचीव होगा मेरे दो सौ रुपये आएंगे, बस यही है। और मुझे अपने सेटअप ऐसे ही ढूंढने हैं जो वन इस टू थ्री का रिटर्न, यानी कि पचास का लॉस तो दो सौ का प्रॉफिट, ऐसे वा-, वाले मुझे सेटअप्स ढूंढने हैं और उसको ट्रेड करते जाना है। बीच-बीच में लॉस होते रहेगा, बट क्योंकि आपका stop loss आपने सही लगाया है तो आपको जब भी प्रॉफिट होगा तो पूरा stop loss रिकवर होके जो लॉस है प्रॉफिट होना चालू हो जाएगा। सो यही चीज़ को कहते हैं trading psychology. आपको अपने इमोशंस पे कम और ट्रेडिंग के सेटअप्स और टेक्निक्स ऑफ चार्ट्स पे ज़्यादा ध्यान देना है। Thanks a lot. अगर ये आपको पसंद आया तो डेफिनेटली कमेंट करके बताना।